हेलो फ्रेंड्स, मैं जय आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल vishesh gyan में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि अभी income tax फाइलिंग का सीजन चल रहा है और बहुत से लोग रिटर्न फाइल करना शुरू भी कर चुके हैं, लेकिन उनमें से कई लोगों के द्वारा जो रिटर्न फाइल की गई होगी, हो सकता है उस रिटर्न फाइल करने के दौरान उनसे कोई मिस्टेक हो गई हो या रिटर्न पूरी की पूरी गलत फाइल हो गई हो। तो आप सभी के लिए एक ऑप्शन है income tax portal पर, अगर आपसे कोई मिस्टेक हो जाती है रिटर्न फाइलिंग करते टाइम तो आप उस रिटर्न को डिलीट कर सकते हैं। बट यहाँ पर एक कंडीशन है कि आपने उसे ई वेरीफाई ना किया हो। अगर आपने उस रिटर्न को ई वेरीफाई कर दिया तो उसके बाद आपके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन है कि आप रिवाइज रिटर्न फाइल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने रिटर्न फाइल कर दी है और उसे ई वेरीफाई नहीं किया है तो आप रिटर्न को डिलीट कर सकते हैं। वो income tax portal से कंप्लीटली डिलीट हो जाएगी, उसे फिर कोई ट्रैक नहीं कर पाएगा। जबकि अगर हम बात करें रिवाइज रिटर्न की, तो रिवाइज रिटर्न को आप ट्रैक कर सकते हैं और जो ओरिजिनल रिटर्न है वो भी आपकी income tax portal पर रहती है। यानी उस केस में एक नेक्स्ट रिटर्न फाइल होती है, लेकिन जो ओरिजिनल रिटर्न है जिसमें मिस्टेक हुई थी वो भी आपके पोर्टल पर रहती है, ठीक है, जिसका रेफरेंस आप रिवाइज रिटर्न के अंदर डालते हैं, ठीक है। तो आप ये जो ऑप्शन है डिलीट करने का, ये कहाँ से देखेंगे? जब आप अपने income tax portal portal पर लॉगिन कर जाएंगे तो उसके बाद यहाँ पर ई फाइल का ऑप्शन है, यहाँ पर income tax return का ऑप्शन है, यहाँ पर ई वेरीफाई रिटर्न का ऑप्शन है। और आप सभी को पता होगा कि अगर आप एक बार रिटर्न फाइल कर देते हैं तो आपके पास 30 दिनों का टाइम होता है उस रिटर्न को ई वेरीफाई करने का। या तो आप बैंक के थ्रू करते हैं, नेट बैंकिंग वगैरह के थ्रू, या डीमेट अकाउंट वगैरह के थ्रू करते हैं, या अपने मोबाइल पर ओटीपी मंगाकर करते हैं, या 30 दिनों के अंदर बेंगलोर उस आईटीआर वी को भेजकर अपनी रिटर्न ई वेरीफाई करते हैं। तो अगर आपने रिटर्न ई वेरीफाई नहीं किया है तो जैसे ही आप यहाँ पर आएंगे ई वेरिफिकेशन के इस ऑप्शन पर, तो यहाँ पर आपको डिस्कार्ड रिटर्न का भी ऑप्शन मिल रहा है। तो यहाँ पर अभी देखिए मेरी कोई रिटर्न फाइल नहीं हुई है, तो इसीलिए यहाँ पर कोई भी रिटर्न आपको रिफ्लेक्ट नहीं हो रही है। अगर मेरी कोई रिटर्न फाइल हुई होती और वो ई वेरीफाई नहीं हुई होती तो वो यहाँ पर रिफ्लेक्ट होती। तो मेरे पास यहाँ पर दो ऑप्शन होते, एक ऑप्शन होता उसे ई वेरीफाई करने का और एक ऑप्शन होता डिस्कार्ड करने का। जैसे ही मैं डिस्कार्ड बटन पर क्लिक करता और उसके बाद वहां पर यस या नो का ऑप्शन पूछा जाता है, जैसे ही मैं उसे यस करता मेरी वो रिटर्न income tax portal से कंप्लीटली डिलीट हो जाती और फिर मैं एक फ्रेश रिटर्न फाइल कर सकता, ठीक है। तब आपको रिवाइज रिटर्न फाइल करने की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन एक बात याद रखिएगा, जैसे जो normally income tax return filing की जो डेट होती है विदाउट लेट फी, वो होती है इकतीस जुलाई, ठीक है, जिनका ऑडिट वगैरह नहीं होता है।
तो मानकर चलिए, सपोज कीजिए कि आपने 31 जुलाई को रिटर्न फाइल की, ठीक है, और अब आपको मानकर चलिए 1 अगस्त को या उसके बाद ई वेरिफिकेशन करने के पहले ये पता चल जाता है कि मेरी रिटर्न में कोई मिस्टेक हुई है या मैंने फॉर्म गलत चूज कर लिया, कुछ भी मिस्टेक आपको नजर आती है, तो उस केस में अगर आप अपनी रिटर्न को डिलीट करते हैं यानी डिस्कार्ड करते हैं तो फिर आपके सामने एक दिक्कत आएगी। वो ये दिक्कत होगी कि आपकी मानी जाएगी कि आपने रिटर्न फाइल नहीं की है और आपके ऊपर लेट फी लग जाएगी। तो उस केस में आप रिवाइज रिटर्न ही फाइल करें तो ज़्यादा बेहतर है, वहां पर डिलीट ना करें, क्योंकि अगर आप डिलीट करेंगे तो आपको हज़ार रुपए की लेट फी लग जाएगी और अगर आपकी इनकम ज़्यादा होगी तो पाँच हज़ार तक की लेट फी भी लग सकती है, ठीक है। और यहाँ पर ये याद रखिएगा कि अगर आपकी इनकम ओल्ड स्लैब के केस में ढाई लाख और न्यू स्लैब के केस में तीन लाख से कम है तो फिर आपको लेट फी नहीं लगेगी, तब आप डिलीट कर सकते हैं। तो I hope friends आपके लिए ये जो ऑप्शन है बहुत रिलेवेंट होगा अगर आप income tax return फाइल करते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए। Thank you friends for watching my video.